नमस्कार, तो कैसे आप? और आज हम बात करने वाले हैं Punjab FC versus Kerala Blasters। और देखिए, इस मैच को देखने के बाद में भी मुझे लगता है कि जो Kerala Blasters फैंस हैं उनको इवान की याद आई होगी, एड्रियन लूना की याद आई होगी, डिमांटाकॉस की याद आई होगी, क्योंकि इस मैच में वो चीज़ें दिखी है कि आपने उनको ज़रूर मिस किया होगा, क्योंकि सीज़न का पहला मैच है और एकदम से उन चीज़ों को आप जो है वो भूल नहीं पाए होंगे कि Kerala Blasters इस तरह का गेम प्ले तो नहीं करती है जो कि इसमें किया है उन्होंने अगेंस्ट Punjab FC। और देखिए, इस मैच का पूरा मज़ा जो कहेंगे वो लास्ट के पंद्रह मिनट में था। बाकी तो ऐसा था कि टीम जो है वो सेट होने की कोशिश ही कर रही थी, अटैक बनाने की कोशिश ही कर रही थी। और देखिए, कई फैंस जो है जिनको ये नहीं पता कि एड्रियन लूना ने क्यों स्टार्ट नहीं किया था, तो उन्होंने देखिए वीक ऑफ लिया है बिकॉज उनके यहाँ पर न्यू बेबी जो है बोर्न होने वाला है, इसलिए उन्होंने वीक ऑफ लिया था, इस वजह से इस मैच में नहीं खेले। मे बी नेक्स्ट मैच में आपको देखने को मिल सकते हैं। और Punjab FC एक सरप्राइजिंग जो है उन्होंने स्टार्ट किया था, क्योंकि उन्होंने लूका को लाइनअप में नहीं डाला था, उन्होंने बकेंगा को लाइनअप में भी डाला और एज अ कैप्टन उनके साथ स्टार्ट किया था, जो मुझे थोड़ा शॉकिंग भी लगा क्योंकि लूका भाई ट्राई एंड टेस्टेड वाले स्ट्राइकर उनके पास जो कि गोल मारते हैं और पूरे कंडीशन समझते हैं, लेकिन बकेंगा न्यू स्ट्राइकर तो उनको स्टार्ट भी दिया गया और साथ में एज अ कैप्टन उनको इस मैच में उतारा गया था। तो ये मुझे थोड़ा सरप्राइजिंग लगा कि लूका को क्यों नहीं उतारा, और ये बात आपको बाद में समझ में भी आई होगी कि लूका आए और वहां पे उनका मैजिक जो है वो हमको देखने को भी मिला था। तो देखिए, Punjab FC ने केरला के घर में उनको दो एक से बीट किया है, जो कि एक आसान काम नहीं है, बिकॉज आपको पता है कि वहां पे क्या एटमॉस्फेयर होता है, क्या प्रेशर होता है प्लेयर्स पे जो अपोनेंट टीम में होते हैं, और वहां पर दो एक से बीट किया, वो भी अच्छा गेम प्ले करके बीट किया। इस बार Punjab FC काफी टीम्स को डिसअपॉइंट करने वाली है, लेकिन केरला ने जो गेम खेला है भाई, ये केरला का गेम नहीं है, पहली बात तो मैं बता दूं। और ओवरऑल अगर हम इस गेम की बात करें तो ये था गेम ऑफ एरर पासेस। इतने एरर पासेस हुए भाई इस मैच में, मतलब ऐसा लग रहा था कि एमेचर गेम चल रहा है। और फर्स्ट हाफ में जहां पर डोमिनेशन की एक्सपेक्टेशन रही होगी Kerala Blasters की साइड से, वहां पर उल्टी चीज हुई। Punjab FC ने फर्स्ट हाफ में पूरा डोमिनेट किया, हालांकि भले डोमिनेट भी किया लेकिन कीपर टेस्ट जो है वो किसी ने भी नहीं किया। दोनों टीम्स ने कीपर को टेस्ट किया ही नहीं। क्यों नहीं किया? क्योंकि देखिए ना लूना थे ना लूका थे, दोनों ही प्लेयर्स जो अक्सर कीपर को टेस्ट करते रहते वो दोनों ही नहीं थे। अब अगर मैं Kerala Blasters की साइड की बात करूं, देखिए सदोई और पेपरा को वो सेंटर में खिला रहे थे, जबकि आपको ही पता है कि सदोई भाई सेंटर में नहीं खेलते, उनको आपको विंग पे खिलाओगे तब आपको उनकी क्रिएटिविटी, उनकी स्ट्रेंथ, जो भी उनके पास चीज़ें हैं, वो आपको एज अ विंगर आपको जो ज़्यादा गेम में इंपैक्टफुल चीज़ें वहाँ से कर पाते हैं। अब यहाँ पर उनको एज अ प्ले मेकर का रोल टाइप का दिया गया था, जो लग रहा था क्योंकि पेपरा तो लास्ट में खेल रहे थे। अब ना इसमें ना पेपरा चल पा रहा है ना जो है सदोई चल पा रहा है। और मैंने पहले भी एक चीज़ बोली थी कि indian प्लेयर्स को परफॉर्म करना पड़ेगा, राहुल केपी जैसे प्लेयर्स को Kerala Blasters के लिए थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस लेकर आना पड़ेगा। लेकिन इस मैच में जो मैंने सोचा था कि कनेक्ट करेंगे सदोई को पेपरा को, तो वो चीज़ें हमको देखने को नहीं मिली, क्योंकि देखिए गेम मिड में अच्छा चल रहा है, मतलब मिड में अच्छा नहीं बोलूंगा लेकिन गेम मिड में चल रहा है, लेकिन फाइनल थर्ड में दोनों ही टीम्स कुछ नहीं कर पा रही थी। क्यों? क्योंकि भाई मिस पासेस, एरर्स हो रहे थे, बस इसके अलावा कुछ नहीं हो रहा था। फाइनल थर्ड में तो क्रिएटिविटी मिसिंग ही थी, फर्स्ट हाफ में तो बिल्कुल मिसिंग थी। और सेम चीज Punjab FC की मैं बोलना चाहूंगा कि बकेंगा, क्योंकि बकेंगा देखिए क्वालिटी स्ट्राइकर है, उनको अगर आप बॉल्स डालें, उनकी अच्छी बॉल डिलीवरीज उनको मिले, तो भाई फिनिशिंग कर सकते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी एक अच्छे खासे एक्सपीरियंस प्लेयर है। लेकिन इस मैच में चल नहीं पाया। क्यों नहीं चल पाया? Because attacking दोनों टीम्स का पूरी तरह से मिसिंग चल रहा था, जो कि सेकंड हाफ में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत बदली, क्योंकि सेकंड हाफ में कुछ चेंजेस हुए थे और दोनों ही टीम्स में जो सब्स्टिट्यूशन प्लेयर्स आए उनकी वजह से गेम पूरी तरह से चेंज हुआ। जैसे कि अगर मैं Kerala Blasters की बात करूँ तो जिमिनेज आए और विबिन मोहनन आए। और ये जो है अब यहाँ पर एक चीज़ समझ में आई है कि विबिन मोहनन के साथ आपको स्टार्ट ही करना पड़ेगा, आप उनको एज ए सब्स्टिट्यूट मत लाइए, क्योंकि क्रिएटिविटी तो आप बेंच पे बिठा के रख रहे हो। तो विबिन मोहनन आए, वहां से मिडफील्ड को उन्होंने चलाना चालू किया और फिर लगा कि अब जो है Kerala Blasters खेल रही है और फिर थोड़े अटैक बनना चालू है Kerala Blasters के, क्योंकि वहां पर क्या हुआ फिर कि सदोई जो है अपनी पोजीशन पे चले गए और आयमन बाहर चले गए, तो सदोई फिर एज अ विंगर हुए तो उन्होंने रन्स क्रिएट करना चालू किया। और Punjab FC में भी आपने देखा लूका और अगस्टिन, ये दो प्लेयर्स जब आए तो आगे अटैकिंग में थोड़ा सा जो है वो एनर्जी आई। आपने देखा जैसे कि अगस्टिन जो है वो रन्स क्रिएट करना चालू किया और उन्होंने पेनाल्टी विन करी, और पेनाल्टी विन करके उसके बाद लूका वहां पर उन्होंने अपना बिल्कुल एक्सपीरियंस दिखाया, बहुत शानदार उन्होंने पेनाल्टी ली, सचिन सुरेश को कोई मौका भी नहीं दिया। और देखिए ये एक ऐसा मैच था जिसमें सबसे मेन चीज जो होती है भाई गेम की जिससे मजा आता है वो मिसिंग थी, पता है क्या भाई? क्रॉसेस, क्रॉसेस इन इतने आप सोचिए इतने नंबर्स जो है क्रॉसेस के इतने कम थे इस मैच में, ऐसा लग रहा था भाई विंग बैक्स जो है या फुल बैक्स जो है वो क्या कर रहे हैं, कुछ भी देखने को नहीं मिल रहे थे। आप खुद सोचिए कि एक अच्छा क्रॉस आया प्रीतम कोटाल का और जिमिनेज ने इतना अच्छा हेडर करके गोल मारा। अब सोचिए कि जिमिनेज क्या क्वालिटी दे रहा है आपको, मतलब कि भाई इतनी अच्छी एरियल एबिलिटीज है उनकी, क्रॉसेज ही नहीं है। और देखिए कि एक्स्ट्रा टाइम में जब वन वन हो चुका है, अब Kerala Blasters ने भाई वहां पर ऐसा लगा कि अब उन्होंने ये सोच लिया है कि अब ड्रॉ हो जाएगा गेम, उन्होंने थोड़ा सा अपनी डिफेंस भी लूज कर दी। और उसके बाद देखिए आपको क्या देखने को मिलता है भाई, वहां पर जो है लूका ने थोड़ा सा जो है शील्ड किया, प्रीतम कोटाल को एक पास निकाला, द्रिनिसिच ने अपना मैन छोड़ के रखा था और मैंने ये सोचा नहीं था कि मिर्जल जैक जो है वहां से उस एंगल से गोल मार देंगे। तो मैं यहाँ पर स्लाइटली मैं ये भी कह सकता हूँ कि सचिन सुरेश को थोड़ा वहां पर अपनी अवेयरनेस दिखाना था मेरे हिसाब से, ऐसा मुझे लगता है। और वहां पर सोचिए कि एंड में आप जाके मैच को लूज करते हैं, जो मैच ऑलमोस्ट वन वन ड्रॉ पे जा रहा था। अब देखिए इस मैच को देखने के बाद मैं कुछ चीज़ें समझाऊं जो मैं आपसे जो है डिस्कस करना चाहूँगा कि Punjab FC जो है इस बार टीम बहुत अच्छी है, उनकी टीम बहुत अच्छा गेम प्ले भी कर रही है। विनीत राय, मिर्जल जैक, इस टाइप के जो प्लेयर्स है काफ़ी अच्छा गेम जो है वो कंट्रोल कर पा रहे हैं। अब यहाँ पर दिक्कत है कि आगे जो अटैकिंग में इनके पास अब देखिए अभी कि बकेंगा है, बकेंगा अभी मेरे हिसाब से उनको थोड़ा और गेम खेलेंगे वो धीरे धीरे तो मे बी उनकी जो क्वालिटीज हमको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अभी दो ऑप्शन है, या तो आप लूका के साथ स्टार्ट करके बकेंगा को आप जो है सब्स्टिट्यूट में लाइए, या बकेंगा के साथ स्टार्ट करके आप लूका को जो है सब्स्टिट्यूट में लाइए। तो ये दो ऑप्शन है। अभी किस तरीके से कोच जो है वो इंप्लीमेंट करेंगे चीज़ों को वो देखते हैं, क्योंकि दोनों प्लेयर्स का क्वालिटी है, बट लूका जो है ट्राई एंड टेस्टेड है इन ISL. और Punjab FC को डिफेंसिव साइड भी थोड़ा ये वर्क करने की, आप देखिए जिमिनेस कितना ईजिली हेडर मार के चले गए, तो कितना एरियल जो बॉल डली थी उस पर वहाँ के डिफेंडर्स कहाँ थे। तो यहाँ पर थोड़ा Punjab FC को देखना पड़ेगा कि एरियल बॉल जो डिलीवरीज आएगी उनके ऊपर, क्योंकि मान के चलिए Kerala Blasters ने इस मैच में बहुत अच्छे क्रॉसेस नहीं डाले, लेकिन अगर आप सोचिए कंटिन्यूअसली क्रॉसेस डालते तो क्या होता। और Kerala Blasters के लिए देखिए एक तो एड्रियन लूना आएंगे तो मे भी थोड़ा सा आगे अटैकिंग में हमको उनका इंपैक्ट जब आएगा तो थोड़ा सा बेटर अटैक हो जाएगा, सुधर जाएगा ऐसा लगता है। और देखिए नोआ सदोई को उनकी जो है एक्चुअल पोजीशन पे खिलाएंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि उनको एज अ प्लेमेकर खिलाने की सोचेंगे, सेंट्रल में खिलाना चाहेंगे तो वो उतना इंपैक्ट नहीं डाल पाएंगे अटैक में, जो है अपोनेंट को उतना डिस्टर्ब नहीं कर पाएंगे। और Kerala Blasters को अपने ट्रांजिशंस के ऊपर थोड़ा वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि आपने इस गेम में भी देखा Punjab FC जब उनके ऊपर थोड़ा सा डोमिनेट कर रही थी फर्स्ट हाफ में भी, सेकंड हाफ में भी, और थोड़ा अटैक बनाने की कोशिश कर रही थी, तो ट्रांजिशन मूवमेंट पे भी जब चांस मिल रहा है Kerala Blasters को तो भाई इनका लिंकअप ही नहीं हो रहा है। तो ट्रांजिशन आपको अच्छे करना पड़ेगा, क्योंकि वो तो इतने अच्छे चांस है, क्योंकि अपोनेंट की डिफेंस इतने आगे खड़ी है, अगर आप अच्छा काउंटर बनाते हैं तो भाई आपको सीधे सीधे गोल मिलता है। लेकिन यहाँ पर आप काउंटर ही नहीं बना पाए, क्योंकि आपके ट्रांजिशन मूवमेंट पे इतने वीक थे आप, आपके पासेस ही नहीं निकल पा रहे। इसलिए मैंने इस मैच को कहा कि गेम ऑफ एरर पासेस। हालांकि Punjab FC के लिए एक ड्रीम स्टार्ट जैसा हो गया, क्योंकि अवे मैच Kerala Blasters के अगेंस्ट और उसमें विन करके आ रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि भाई बहुत ही अच्छा स्टार्ट हो गया। अब थोड़ा सा कंसिस्टेंसी रखना है, अपने प्लेयर्स का सही यूज करना है, और भाई इस बार कई टीम्स को पंजाब जो है वो डिसअपॉइंट करने वाली है। और Kerala Blasters को अपनी टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर थोड़ा और वर्क करना पड़ेगा, because अभी वो चीज़ें बिल्कुल नजर नहीं आ रही है। हालांकि इस मैच में दोनों ही टीम्स काफ़ी एरर कर रही थी, लेकिन Kerala Blasters देखिए थोड़ा उम्मीद ज़्यादा रखते हैं, तो वो चीज़ उनको डिलीवर करना पड़ेगा फैंस के लिए। तो देखते हैं कि मिकेल अभी किस तरीके से इस टीम को और बेहतर बनाते हैं, क्या वो यहाँ से लर्निंग लेकर जाते हैं Punjab FC के अगेंस्ट जिस तरीके का गेम प्ले हुआ है, जो कि काफ़ी डिसअपॉइंटिंग गेम प्ले था। तो अब नेक्स्ट मैच में देखने को मिलेगा कि Kerala Blasters कितनी बदल के आती है और लूना के आने के बाद इस Kerala Blasters team में किस तरीके के चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं। तो आप इस मैच को लेकर क्या कहना चाहेंगे, आपको परफॉर्मेंस कैसा लगा, क्या आपको स्ट्रेंथ या वीकनेस देखने को मिली, कौन से प्लेयर्स का परफॉर्मेंस आपको अच्छा लगा, सब चीजें आप कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।